नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोविड-19 देश में इस साल पहली बार करीब उनतीस हजार नए मामले दर्ज किए गए। Neeta Ambani को BHU में प्रोफेसर बनाने का विरोध, reliance के प्रवक्ता ने खबर को झूठा करार दिया। 23 मार्च के शहीदी दिवस के मद्देनजर किसान मजदूर निकालेंगे पदयात्रा। हमारी चौथी और आखिरी खबर Bihar से, हजारों आशा कर्मचारियों के महाधरने का दूसरा दिन, वामपंथी पार्टियों ने किया मांगों का समर्थन। हमारी पहली खबर में हम आज बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 17 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में तीन महीने के बाद कोरोना के करीब उनतीस हजार यानी अट्ठाईस हजार नौ सौ तीन नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से दो महीने बाद एक दिन में एक सौ अट्ठासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित सत्रह हजार सात सौ इकतालीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में दस हजार नौ सौ चौहत्तर मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ चौदह लाख अड़तीस हजार सात सौ चौंतीस हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख उनसठ हजार चौवालीस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव पाँच छह फीसदी यानी एक करोड़ दस लाख पैंतालीस हजार दो सौ चौरासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो दशमलव शून्य चार फीसदी यानी दो लाख चौंतीस हजार चार सौ छह हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की तीन करोड़ पचास लाख चौंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से इक्कीस लाख सत्रह हजार एक सौ चार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना की पहचान के लिए अब तक बाईस करोड़ बानवे लाख उनचास हजार सात सौ अड़तालीस सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से नौ लाख उनहत्तर हजार इक्कीस सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। reliance इंडस्ट्रीज की कार्यकारी निदेशक और reliance फाउंडेशन की अध्यक्ष Neeta Ambani को बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में विजिटिंग प्रोफेसर के तौर पर बुलाने का छात्र और छात्राएं विरोध कर रहे हैं। हाल ही में खबरें आई थी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के सामाजिक विज्ञान संकाय की ओर से Neeta Ambani को विजिटिंग प्रोफेसर बनाने का प्रस्ताव भेजा गया है। सामाजिक विज्ञान संकाय के डीन प्रोफेसर कौशल किशोर मिश्रा ने बताया था कि Neeta Ambani ने मौखिक तौर पर प्रस्ताव को स्वीकारा भी है। वहीं छात्र छात्राएं नीता को प्रोफेसर बनाने का विरोध कर रहे हैं। छात्रों ने कुलपति पर BHU के उद्योगपतियों के इशारे पर चलाने का आरोप लगाते हुए कार्रवाई की मांग की है। वहीं दूसरी तरफ Neeta Ambani के बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में विजिटिंग प्रोफेसर बनने की रिपोर्ट को उनके प्रवक्ता ने फर्जी करार दिया है। reliance इंडस्ट्रीज लिमिटेड के प्रवक्ता ने बुधवार को कहा कि Neeta Ambani को BHU की ओर से विजिटिंग प्रोफेसर बनाने का कोई भी प्रस्ताव नहीं मिला है।
23 मार्च, जिस दिन भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी, उस शहीदी दिवस के मद्देनजर सीआईटीयू, किसान सभा और खेत मजदूर यूनियन ने तीन काले कृषि कानून, लेबर कोड एक्ट, बिजली बिल और निजीकरण के खिलाफ तथा एमएसपी पर खरीद की गारंटी का कानून बनवाने, खाद्य सुरक्षा और रोजगार के अधिकार के लिए पद यात्रा निकालने की घोषणा की है और सभी किसान मजदूरों, आम जनता, शिक्षक, छात्र और हर वर्ग के लोगों में इसमें शामिल होने की अपील की है। यह पदयात्रा हरियाणा में हांसी की लाल सड़क से शुरू की जा रही है, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ अठारह के जन प्रतिरोध का ऐतिहासिक केंद्र रहा है। इस जगह पर लाला हुकुमचंद जैन और मिर्जा मुनीर बेग की साझी शहादत हुई थी। इसी दिन एक सहयोगी जत्था जिंद से चलकर हांसी वाले मुख्य जत्थे में रोहतक के आसपास मिलेगा। पांच दिन तक गांव शहरों से गुजरते हुए इस विशाल जत्थे का 23 मार्च को टिकरी बॉर्डर पर हजारों किसानों के साथ समावेश होगा। दूसरा बड़ा जत्था पंजाब किसान मजदूरों का होगा, जो शहीद भगत सिंह के गांव खटकड़ कला से आएगा, जिसका 19 मार्च को कुरुक्षेत्र और करनाल में नागरिक अभिनंदन होगा और 20 मार्च को यह हरियाणा के किसान मजदूर जत्थे के साथ मिलकर पानीपत से सिंघू बॉर्डर तक पहुंचेगा। तीसरा जत्था उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के किसानों का 19 मार्च को पद यात्रा करते हुए 23 मार्च को पलवल पहुंचेगा। पटना में Bihar विधानसभा के बाहर अक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट यानी आशा कर्मचारियों ने बुधवार को भी अपना धरना जारी रखा। हजारों की संख्या में आशा वर्कर मासिक मानदेय और अन्य लंबित पड़ी मांगों के साथ प्रदर्शन कर रही हैं। उनकी मांगों के समर्थन में वामपंथी पार्टियों ने भी विधानसभा की मेन बिल्डिंग के सामने प्रदर्शन किया। गर्दनी बाग प्रदर्शन स्थल पर धरने पर बैठी आशा वर्करों के प्रदर्शन का आज दूसरा दिन था। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार को चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी गई तो आने वाली 25 और 26 मार्च को वह हड़ताल पर चली जाएंगी। इसके साथ हेल्थ सेंटरों का घेराव भी करेंगे। यह महाधरना आशा संयुक्त संघर्ष मंच के बैनर तले मंगलवार से शुरू हुआ है। प्रदर्शन में एक हजार में दम नहीं, मासिक मानदेय इक्कीस हजार से कम नहीं के नारे लगाए जा रहे हैं। इसके साथ ही आशा कर्मचारियों को सरकारी कर्मचारी का ओहदा देने की भी मांग की जा रही है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।